नमस्कार आज हम प्रख्यात संगीत कलाविद संगीत मर्मग पदमश्री कजिन नरायन सिंग के साथ उपस्तित हैं उनकी आत्मकता सुनने के लिए धन्नावाद ड्रक्टर पुर्धान ये आप बताएं कि आपको कैसा लग रहा है उनके इस पड़ाव पर पहुचकर संगीत की इस दुन्या में जीते हुए है लोग कहते हैं संगीत बड़ाई कस्ट साध्य है इल्म और विद्या है लेकिन मैं जिन गुरूं के साथ उठा बैठा जिन से मार्क दर्शन पाया मैंने वहां आनंद ही आनंद था कस्ट कैसा संगीत तो आनंद का आवे रहाव है यहां हमारे सब्दकोस में कस्ट नाम का सब्दी नही है आनंद ही आनंद है कस्ट तो होता है शुरू में आप ही एक इतने समर्द परिवार से आये आप हिस्ट्री में इतना बड़ा अपनी डिग्री लिया आप एक प्रिटिश कंपनी में सेकरेटरी के तवर पर काम करते थे हो सकता है कि आपके परिवाद में को कश्ट हुआ हो कि आपने इस सब चीज छोड़ करके संगीत में अपने आपको जोड़ लिया क्या हुआ कि आपने इस सब चीज छोड़ करके संगीत में अपनी जिन्दगी विदा दी डाक्टर साहब ऐसा मानना है मेरा everything is destined आई ये अस्पदादिकारी के घर में मैंने जन मिलिया और मेरे पित्र बंस में कोई गाने बजाने का कोई शिल्सला नहीं था मेरे पिता जी को सुनने का शौक जरूर था दादा जी को भी था लेकिन मैं बड़े उल्जान में रहा काफी दिनों तक जो आखिर ये जनून मेरे में आया कहसे कहां से तो मुझे पता चला मेरे नाना जी मैंने जब तक होच समाला उसके पहले ही उगुजर गए थे वो सौकिया सितार और तपला बजाय करते थे तो इस तरह से मातर पक्ष से मुझे ये संसकार हासिल हुआ और पिता जी का सिर्फ कहीं रुकावट नहीं रही मेरे रास्ते में सिर्फ उनका एक कहना था जो अपना academic career तुम छोड़ों मत लेकिन आपने तपना academic career छोड़ दिया academic career छोड़ा मैंने जबकि company secretary से खतम किया graduation किया पटना इनवर्चिटी से सब कुछ करके commercial firm में मैंने agent assistant secretary काम भी किया लेकिन मेरी तब्यत वहां रमी नहीं तब्यत किसी और दिसा में मुझे खीचती रही क्या आपके परिवार वाले इसको accept किये क्या आप इस सब छोड़ करके क्योंकि जिस उस वक्त की बात कर रहे है जबकि एक सम्रिद फरिवार में संगीत में जाना संगीत में अपने career बिराना को लोग बहुत अच्छा नहीं मानते थे बिल्कुल सही फर्मा रहे हैं आप और मुझे बहुत सुनना पड़ा मेरे पिताजी को भी जो आपका लड़का लचनिया गवनिया के साथ बरबाद हो गया लेकिन पिताजी सुनके हस देते थे और उनके जो प्राइवेट असिस्टेंट थे वो बराबर इस चीज़ को कहा करते थे तो बूलते थे लखन वो दिन आएगा जब तुम देखोगे तुमको जबाब मिल जाएगा और जब संगीत के छेत्र में मेरे अवदानों के लिए भारत सरकार ने मुझे पद मिसरी से नवाजा जो लखनपुरसाद मेरे हाँ दोड़े हुए आए जो साहब इस तरह से फोरकास्ट कर गये थे आज वो प्रतिफलित हुआ तो किसी भी चीज में आप रम जाएए और कुछ कर डालने का हुजूम अगर आप में है तो फिर रास्ता खुलता चला जाता है करें रुकावट होती नहीं है और फिर वो जिन्नगी है क्या जो काटों के दरमियान गुजरे इसलिए बहुत सारे चुनवतियां रही मैंने उसका कभी परवा नहीं किया और मौला के रह्मो करम से आज इस मुकाम पर हासिल हूँ जो मेरी आत्मकथा को आकासवानी रिकॉर्ड कर रही है यह बता ही जो आप इसमें गए आपकी पत्नी आपके बच्चों का क्या इसमें आपको सहयोग था उन लोग एकसेप्ट किया कि आप इतना अच्छा जॉब छोड़ करके संगीत की आप हसेंगे मैंने कभी गिरस्ती को देखा नहीं जाना ही नहीं गिरस्ती क्या होती है क्योंकि मेरी पत्नी और मेरे लड़के लड़कियों ने कभी ऐसा मौका दिया ही नहीं सारे घर गिरस्ती के जंजाल उन लोग ने अपने सिर पर रखा और मुझे बिल्कुल बेख़बर कर हो करके इस रास्ते में छोड़ दिया करने के लिए तो आज मेरी पत्नी का अगर सहयोग नहीं मिला होता तो मैं यह सारे काम मैं करना ही पाता खना कि पत्नी का बहुत बड़ा सपोर्ट था कि उनने आपको इस इस चीज में एदम जुनून को आपको रियलाईस करने दिया बिल्कुल क्योंकि जब आप स्टार्ट की उस बड़ आपकी शादी नहीं हुई थी नहीं उसे शादी नहीं हुई थी सोसाइटी में कैसा acceptance था इसका उस बड़ सोसाइटी में पहले तो काफी टिक काटी पुणी हुई लेकिन बाद मैं जब मेरा संगीत के छेतर में थोड़ा कुछ बात बनने लगी तो सारे लोग मैंने कहते हैं फिर चुफ हो गए तो ये मुजिकल जर्णी आपका कितना उमर कितना होगा जब से आपने स्टार्ट किया सीखना अभी मैं उस वक्त बी ए आउनर्स का चातर था पटना कॉलेज में तभी आपने सीखना शुरू किया बहुत लेट तो ये 1960 की बात होगी जब मेरे घर पर विदुसी मीरा बैनर्जी और उनके पती परसून बैनर्जी का गायन था तो मीरा जी ने क्यों कहा पूने में पंडित बिना एक राव पट वर्धन के पास दीजिए उनसे बढ़ियां संगीत के गुरू अभी पूरे हिंदुस्तान में कोई नहीं है संजोग ऐसा हुआ जो आकासवानी पटना में हमारे छोटे गुरुजी याने बिनायग हुआ के बड़े लड़के नारहेन रोपट वर्धन में उजी प्रडूसर थे तो मैं उनके इतना करीब आ गया है मुझे इतना प्यार करने लगे है जो मरते दम तक मैंने कहते हैं मुझे संगीत की जो भी आज मेरी दृष्टी है जो भी सोच है सब उनकी देने मेरी अपनी कुछ नहीं है आप पुना जा कर सीखना शुरू किये आना जाना लगा रहते था और उन दिनों आपको मालू हूंगा पटने में दसारा का होता था तो हर साल पंडी जी कहीं न कहीं आते थे तो इस तरह से मेरे हाँ घर पर टिकते भी थे तो इस तरह से होता था साज बातें होती थी और मुझे पर इतने धर गए थे वो जो एक बार मैं पूने में उनके पास था तो उनके जो 78 RPM के रेकॉर्ड्स जो आज नहीं मिलते हैं वो सारी मैं देख रहा था सारे रेकॉर्डों को उसमें से एक रेकॉर्ड मुझे डुप्लिकेट मिला है तो मैंने कहा पंडी जी ये मैं रखनू कहा अरे एक का है सारा ले जाए तो मेरे छोटे गुरु जी ने कहा है जिए इसको कौपी करके तुम लोटा देना तो बड़े पंडी जी ने कहा है नहीं ये उसके लाइक नहीं है मैंने सही हाथ में दिया है और उसका सदुपयोग होगा तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं यो मुझे अपने लड़के-लड़के अपनी संतान से बढ़के मुझे चाहते थे वो उनसे सीख रहा था ये आप इतनी कठिन तपश्या करके इतने अच्छे गुरू से पंडिव रायक रॉपर्ट वर्दन जो शायद डीव पलुसकर के गुरू थे तो इतने बड़े गुरू सीख करके फिर आपने मुझे को अपना आपने संगीत में अपने आपको गायक की रुपरे क्यों नहीं आपने पेसे वर गायक क्यों नहीं बना रहा बहुत अच्छा प्रस नहीं किया आपने इतनी अच्छी तालीम है मैं इसलिए नहीं किया जो मेरे घर में कोई गाने बजाने का सिलसला या पेसे इसका पेसा करने का सिलसला नहीं रहा दूसरी बात आपको पता हो गया जो समाज में एक वर्ग विसेश हुआ करता था जो गाने बजाने वालों का पोशन करता था संग रक्षन करता था, संवर्धन करता था वो वर्ग विसेश खतम हो गया तो मैंने देखा जो आने कहते हैं जो अगर मैं अपने को एजी पेसेवर गाया के स्थापित करता हूँ तो किसी घरानेदार गवये का हक मारूं कैंगा जिनके घर में पुष्ट दर्पुष्ट से इसका सिलसिला रहा है तो किसी घराने की गायकी को आप रेक्नाइस भी तो कराते बिहार इसे जगे में सही है, लेकिन मेरा गवारा मुझको ये नहीं हुआ इसलिए मैंने आजे प्रमोटर अपने को तपा खपा दिया पचास साल से उपर मैं इसी काम में लगा हूँ मैं पचातर साल की उमर हो रही है और मैंने बहुत लड़कों को मेधावी लड़कों को आगे बढ़ाने का काम किया और आज वो देश विदेश में नाम कमा रहे है यह उता है कि मुझे जयनकारी मिली है कि आपने तो अभी की पीडियों के अलावे इसके दो पहले पीडियों के कालाकारों को भी देखा है सुना है बहुत घड़िश ख्लोज भी रहे है इन लोगों से आप वह सब लोग ने पटना के हो देश के किसी कोने के हरो सब लोग ने आपकी बहुत ही इज़त से as a musicologist as a music के बहुत बड़े जानकार को तरफ से आपको जाना है और आपने भी music को बहुत ही करीब से देखा है बहुत ही अच्छे तरीके से आप जानते हैं यह बताए कि आज कल की गाने में और पहले की गाने में क्या फरक आपको बैसुस होता है आज का गाना वो ज़्यादा गलावाजी होता है ज़्यादा गलावाजी उस्ताद लोग कहते थे बेटा गले से नहीं रूँ से गाओ तो उस बहुत दिन लग गए इसको समझने में तब बाद में माने कहते हैं जो रूँ से गाओ वो बात क्या होती है और पंडित मलिकार जोन मंसुर कहा करते थे जो साब ही लगे तो राग की वर्दी पहन के आवे इसलिए पहले जो गवई यह होते थे वो पहला सा लगाते ही राग को खड़ा कर देते थे रागनी ठड़ी हो जाती थी अच्छा सिर्फ साथ से कैसे किसी की रागनी पकड़ा जाएगी यही तो सिफत थी कास में इसको करके आपको दिखा पाता है लेकिन यह सिफत की बात है और आज उनको काफी वक्त लग जाता है आपने जो किताब लिखी है बिहार के संगितकार उसके बार वित्वार साथ मुझे बताया है यह लोग मुझे कहा करते थे जो बिहार की परंपरा संगित की और बिहार के घराने और बिहार के संगितकारों कि जानकारी मिलती नहीं है कहीं कोई ऐसा कहीं कोई ऐसा लिखावट में नहीं है यह कुछ नहीं है तो मुझे बहुत कचोड़ता था यह बात यह सुलके तो बहुत सालों में इसके पीछे लगा रहा और सारी जानकारियों को एक अत्रित किया यहां तक कि यह लोग फोटो तक नहीं देते थे तो कितने मुश्टील के गलक्ट किया और सारा करके यह सारा बिहार के संगीत परंपरा और आप को जानके प्रसंदता होगी जब भी बिहार की संगीत परंपरा एक मात्र रेफरेंस बुक के रूप में अमेरिका की कोलंबिया इनवर्सिटी में वो रेकगनाइज़ है वो पुस्तक उसकी लाइबरेरी में है बहुत अच्छा बहुत ही गर्व की बात है यह इस किताब को अगर हम लोग भेजें जो भी संगीत से आप यहां किसी इनवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल में चले जाएंगे बिहार की संगीत परमपरा आपको नहीं मिलेगी और आपको यह भी मैं बतला दूँ जो बिहार टेक्स्ट बुक कॉर्परेशन, पब्लिसिंग कॉर्परेशन से नौए कलास के छात्रों के लिए एक कलाविश्यक, वर्निका करके एक पुस्तक निकली है उसमें मेरे बिहार की जो मेरी पुस्तक है संगीत परमपरा है उससे संगीत आध्याय ले करके हूँ बहुत चाप लिया है ना तो मुझे कोई सूचना, ना कोई मेरी स्विकर्थी, ना कुछ नहीं जब मैंने पिंस्पल सेग्रेटरी मानव संसाधन विकास को सिक्षा विवाग को मैंने जब बतलाया जो आप लोगों के उपर अगर मैं केस करता तो कैसा रहता लेकिन मैंने केस इसलिए नहीं किया, यह मुझे इस बात से आत्मतोस है यह मेरी सामगरी नौए कक्छा के लड़के लड़कियों को पढ़ाई जा रही है वो लाब मिल रहा है आपके निमरे मिजिकॉलोजिस हैं, आपका संगीत लेखन की क्या साथ कता है संगीत लेखन की सार्थकता मैं तभी समझता हूँ क्योंकि संगीत लिखने की चीज दो है नहीं यह महसूस करने की चीज है संगीत आप लिखते हैं चाहे जो भी चीज लिखते हैं आप इतियास लिखें संगीत का, संसमरन लिखें बिवेचना लिखें, समालोचना लिखें, जो भी लिखें पढ़ने वाले को वही आनंद मिले जो सुनने से मिलता है तभी लिखने की सार्थ हकता है और ये अभी जोहरा मेरी किताब निकली और जितने लोगों ने पढ़ा राइपूर के दो सज्जन ने मुझे फोन किया जो जोहरा है ऐसे लगता था जो जोहरा भाई को हम देख रहा हैं और सुन रहा हूं कल्पित जी ने ये बात कही जो पढ़के ऐसे लगा गजंदर जी आप अजीमाबाद के उस दोर से गुजर रहे संगीत की समिक्षा हो सकती है क्योंकि आप तो सफल समिक्षक भी रहे चुके हैं संगीत की समिक्षा है जरूर हो सकती है लेकिन समिक्षा सब्द मुझे कुछ अच्छा लगता नहीं है ये music criticism जो है western concept हमारे सदियों से संगीत जो है ये इसकी समिक्षा लिखी नहीं जाती रही जितना गाना बजाना होता था चाहे उमा film में हो चाहे जहां भी हो बैटकों में हो तो appreciation जो होता था उसके लिए दो लव्ज थे आह और वाह तीसरा कुछ नहीं था आज परिवेस बदल गया है तो तालियां बजती है मैं कभी ताली बजाता नहीं हूँ लोग मुझसे पूछते हैं तो मैंने का जिए मैं क्रिकेट की मैदान में नहीं बैठा हूँ गाने के जलसे में बैठा हूँ और गाने के जलसे में तालियां नहीं बजाई जाती है गानिया काया, जब हम भीतर से खुस होते हैं, चाहिए भीतर हमारा किसी को सुन के कचोट बिदग्ध हो जाते हैं, तो हमारे मुझ से वो वावा चाहिए आह निकलती है, तो वो आह जो निकलती है, उसको हम तालिया बजा के किसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, वावा को तो आप ए आपको मालूम है जो मैं ताली नहीं बजाता हूं लेकिन मैंने वाह की लेकिन आपकी नजर तो ताली याळ किनने में लगी हूई थी तो मेरे वाह आप कहां से सुन पाते हैं? तो गाने बजाने वाले जो खास करके जो अपने घराने दार काते हैं वो भी उस ताजीब को भूल गए हैं, वो भी उस ताजीब को भूल गए हैं, अच्छा आप वेस्टर्ण ये में भी देखेंगे, जो वो जो सुनते हैं, इतने अटेंडिवली सुनते हैं, वो बीच में कहीं ताली नहीं बजाएंगे, जब खतम हो लाएगा, तब उठके वो ताली बजाते हैं, ये हैं उनके हां, काइदा, आप बतायाने थे कुछ और सिंगीत की सब इच्छा नहीं कहकर क्या आप कुछ और अपने वर्ड यूस किया था भी, हम रखाना हैं, जो मन कहते हैं, जो आप फला का गाना बजाना, उसका ओवर ओल इंपक्ट, लिसनर्स में कैसा रहा, इसको आ जापते आप लिख सकते हैं, बड़े अच्छे डंग से लिख सकते हैं, और उसका critical analysis अगर जब आप करेंगे, तब फिर technicality आजाती है, और technicality जो आजाती है, तो बड़ा वो रुख्च हो जाता है, वो मामला है, वो एक तरो से हो जाता है, जो आप आच्छे प लगा रहे है और यह सारी बाते माने कहते हैं, इसलिए मैं इसको इसलिए कहता हूँ, जो technicality में आप मत जाइए माने कहते हैं, आप appreciation में जाइए, और लोगों को आप बतलाईए माने कहते हैं, जो music को किस तरफ से appreciate किया जा सकता है, सभी बात, एक तरफ आप बात करे थे puritan होनी की, ठीक है, अब दूसरी तरफ आप कह रहे हैं, कि आप महसूस कीजिए music को सिर्फ एक कीजिए लेकिन तब वहाँ एक बात है, जो आप कोई नामचीन कोई गवया गा रहा है, फला राख गा रहा है, उसमें फला सोर बर्जित है, और वो लगा दिया, लगा तो दिया, अगर उस राख की सकल नहीं बिगड़ती है, तब आपको उनका गरदन पकड़ने का पूरा हक है, औ अगर राख की सकल नहीं बदलती है, तब अगर सकल बदल जाती है, तब पकड़ने का हक है, और सकल नहीं बदलती है, तब नहीं, जो प्यूरिटन है, उनके नजर में तो अगर उनने लगा दिया एक स्वार, जो वर्जित है, तो फिर तो वो राख, प्यूरिटन के नजर म वहां वह हाड है, हाड को एकदम ऐसा नहीं है, भाई हमको तो मुरीद बना लिया, उसने माने कहते हैं, जो बर्जित स्वर लगा के नहीं राग स्वर के सकल को ठीक रखा, यह तो कमाल कर दिया उसने, सभी बाद, लेकिन अगर कोई सच में राग का परिचह ही आकारी बदल देता है, तो उसको तो, नहीं नहीं बक्सा जा सकता है, बर्जित राग में स्वर का बर्जित उसकी चर्चा हो रही थी, छपरा कॉन्फरेंस में खासा बुड़े गुला मली गा रहे थे, हम मालकों गा तो उन्हाने का के, का जो इस राग में पंचम वर्जित है, मैं पंचम लगा रहा हूं और अगर शकल बिगर जाए, ता आप लग में रोक देना मुझे, और इस खूबी से वो पंचम लगा गया, जो कहीं भी राग भुरस्ट नहीं हुआ, ये बात जो है, सो बड़े अपना बनाया, अब्दोला खान, जिनके बारे में कुमार बहादुर विरंद की सिर्य राय चोधरी, जिनको जो भी बजाते थे, और सेनिया मुहमद अली खा, दबीर खान साहब, वजीर खान के पोते, इन लों से उन्होंने भी इन सीखा था, और दो हजार धुर्पत की ब यादे से, वहें के जमिदार थे, विरंद की सर्य राय चोधरी, वहें बिलायत खान साहब का जन्म हुआ, और कलकते में बिलायत खान साहब को एक घरे दिया उन्होंने, जिस रास्ते पर वो घर है, उसका इनायत खान साहब के नाम पर वो सरक है, वो बिलायत खान साहब का बेन बजाते तो नहीं सुना लेकिन गाते हुए सुना मैंने धुरुपद और बेन पर संगत करते हुए बिरन सुर्राय चोदरी को सुना मैंने उनलों का क्या कहना है मैंने कहते हैं बड़े अवलिया गुणी लोग थे और अपने साथ वो गुण की जो पूटली थी सो अपने साथ ही लोग लेते चले गए उनलों के बारे में महफिल के बारे मैं एक दोसेर मैं अरुद करूंगा कि दागे फिरा के सोभवते सबोंकी जली हुई एक सभूा रह गई सो वह भी खामों से है और याद आएगी हमेशा आपके महफिल मुझे याद आएगी हमेशा आपकी मैफिल मुझे और आपसे होकर जुदा जीने न देगा दिल मुझे और क्या गाना बजाना उन्हों का था तो तेरे बाद अकबर कहां ऐसी नजमे है तेरे बाद अकबर कहां ऐसी नजमे है कहां ऐसी नजमे तो दिल को बहलाने के अफसाने तो है तू नहीं है तेरे तराने तो है बहुत कुछ तुम नहीं है तो तेरे एक तरानित है बहुत कुछ तुम नहीं है तो तेरे एक तरानित है बहुत कुछ तुम नहीं है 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 तुम ये कहा फरमाते हैं नहुआ पर नहुआ मीर का अंदाज नसीब नहुआ नहुआ पर नहुआ मीर का अंदाज नसीब जवक यारम ने बहुत जोर गजल में मारा और गाना बजन है क्या कैसे लोग होते थे तो गोहर को करती हैं अश्कवारी पैदा अश्कवारी मतलब आशा और तमकिन को मोजे बेकरारी पैदा सोबार चमन में जब तरपती है नसीम नसीम मतलब ओस कबूद होती है कली पे एक धारी पैदा उमकरंद एक चीरत आईए यह जिस आपने खा ना कि रेकर्डिंग नहीं थी संगीत बहुत लोग सिखाये नहीं कुछ लोग कुछ तो अभी भी है मुजिशन से माली दो जूर कर किसी को सिश्य नहीं बनाई है किसी को सिखाया नहीं अपनी चीज अपने पास रख कर ले गए अगर हिंदुस्तानी शास्ति संगीत में डॉक्टेशन हो सकता है यानि थाकि यह सिख चीज हमारे जिसे शास्ति वेस्टन क्लासिकल में डॉक्टेशन के तो बहुत जरूरी है जिन लोग की रेकरडिंग हुई नहीं रेकरडिंग की बात नहीं कहर रहा हूँ नोटेशन से पेपर्स पर जैसे वेस्टन क्लासिकल मुझीग को आप रहते हैं हिंदुस्तानी शास्ति मुझीग को आप नोटेशन पर पर पेपर पर कर सकते हैं यह नहीं हो सकता है चुक inspires के इसकी कुछ ऐसी बारेकिया है जिसका नोटेशन हो नहीं सकता है असंभव है बहुत हद्तक है पनुसकर जी ने, बातखंडे जी ने कोशिस की नोटेशन की, लेकिन उस सारी चीजों की पूर्ती नहीं हो सकी मीर क्या है? मीर जो है, वो बहुत सारे राग है, जो मीर परधान है वो रागों का विस्तार मीर से ही होता है, मीर घसीट बोलते हैं उसको, सुरकुमाने कहते हैं, मीर सूत तो ये मीर तो आप नोटेशन ले नहीं डाल सकते हैं? नहीं, नहीं डाल सकते हैं उसी तरह से किरानेवादों का है कन, उसका भी नोटेशन नहीं हो सकता है उसी तरह से हैं गमक उसको भी नोटेशन नहीं कर सकते हैं तान वगएर को तो नोटेशन नहीं ला सकते हैं आप तान ने तो बहुत असान है नोटेशन नहीं तो तान में भी बहुत सारी चीज़े हैं जो नहीं हो सकती है नोटेशन और अब जैसे समसुद्दिन खान तो वो लिये थे अबदुलकरीम खान साब के तो मुझे निखिल बर्नाट जी ने एक बाद पुछा जो आपने समसुद्दिन खान को सुना है हमने का नहीं तो हीड़ा भाई बरोदकर का एलपी डिस्क है इमन का है उसमें समसुद्दिन खान है ठेका लगाए है जरा सुनिएगा उसको तो समसुद्दिन खान साब का तबला गाता था इतना सुर में बज़ता था और उसके बाद दूसरा तबला फिर करामत खान साब का ही सबिर के तो इस तरह की बाते थी आपको कौन-कौन सी रागे पसंद है, जिसमें बच्पन से राग, फेवरिट राग सबका होता है आपकी कौन-कौन भाहर भी तो पसंद ही है, वो सदा बाहर है उस रागनी को छूट है, जो किसी वक्त भी गया जा सकता है और मिया की तूड़ी है क्यों आपको मिया की तोड़ी है, कोई भी राग क्यों ज़्याद़ पसंद आती है मैं बोलता मिया की तोड़ी है सबरे के राग में जोन पूरी है उसके बाद गोर सारंग है बहुत कुश़र है फिर भेंपलासी और मुलतानी है फिर भूख पूरिया है इमन है स्री है बिहाद है फिर लेट नाइट में दर्वारी कानड़ा है और सुहनी मुझे बहुत पसंद है सोहनी लेट नाइट का है अच्छा लेट नाइट का है इज बताए आपको अब ये रागों का जो समय के साथ जो वरगी करन हुआ है यह भी भूर साइन्टिफिक है कुछ नोट जो है सर्टन पीरियड में हो कान को अच्छा लगता है जैसे करनाटक संगीत में भी समय का था विधान लेकिन सो साल पहले उसके बाद खतम हो गया तो एक बार बंगलोर में स्पिक पैक है क्या है था कन्वेंशन उसमें एक साउथ इंडियन भीना बजा रहे थे सावियरी तो बोलो दिस इस अ मोर्णिंग मेलडी इसका हिंदुस्तानी में जो गया तो जब खतम हो गया तो हम यह उनको कहा जो आपके हाँ तो समय का कोई प्रावधान नहीं है आपने मौर्णिंग मेले भी क्यों कहा तो उन्हें नहीं कहा देखार सर्टिंड रागाज जो कि उस वक्त में बजाने पर ही सुनने में अच्छा लगता है लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि संगीत में इतनी छोड़ हो कि अगर आप आप भागेश्यरी सुबह बजा लिजे तो सुबह शाम हो जाए जब सुबह शाम हो जाए ऐसा होता नहीं है एक अमीर खानती सितारिया ग्वालियर में जो अलहिया भिलावल सुबह करा गए साम में मैंने कहते हैं जब बजाया पेर पर जितने चड़ेया थे सब चाकने लगे जैसे भोर में जैसे चाकते हैं और उड़ते हैं उसी तरह से वैंसे इंक्रियेट हो गिया तो राग्मति ये आच्छली कहते हैं कि राग में ये बल है कि इनो अगर इस वक्त बजा दीजे तो सही तरीका से बजा दिए तो वक्तरी चेंज हो जाता है अच्छा राग का जो प्रवाव यह जो सुनते हैं जो मिरिरंजनी तोड़ी गा के बजिव हिरन बुला दिए दिपक राग गा के तांसन दिप चला दिए ताना तानी मलहार गा के वारिसकरवादी यह बीसमी सदी में भी हुआ ऐसा बशर्ते माने कहते हैं वो गाने वाला ऐसा हो जिसके सुर में वो जादू हो तो 1901 का वाकिया है लाहर गांधर महा विद्याले की स्थापना की थी पलुसकर जी ने और नित्य साम में अपने विद्याले का जो बड़ा हॉल जीसा कमरा था उसे में गाने के लिए अपने सिस्चियों को लेके बैठते थे इन तो मारवा साम में बैठे गाने के लिए इतने में पलुसकरवी की आग की जोती कम हो गई थी बचपन में पठाका लग जया था इसलिए लेकिन पूरे ब्रैंड नहीं हुए थे दूर की चीज धुदली दिखती थी तो गाना शुरू ही कर रहे थे इतने में देखा उन्हों ने जो ये कोई आके आखिर में बैठ गया है जो मराथी वो लाल पगडी जैसा पहनते हैं वो इसे आके तो इनको उच्छता हुई जो भई ये कोन है लेकिन समय हो गया था इनोंने सुरू कर दिया और बिजली नहीं थी तीस कैंडल पावर का जहार लगा हुआ था वो गाते गाते माने काते हैं दाइबत पर ऐसा प्रचंड आंदोलन किया इनोंने जो तीसो कैंडल पावर फक से बुझ गिया और कोई आंधे तूफान हावा कुछ नहीं था वो थे विश्नु नारायन भातखंडे जो आये हुआ वो जो देखा उन्होंने तो माथा पकड़के थोड़ी तर बेट गए और चुप चाप निकलके बाग गए तो जो गाना खतम हुआ तो फिर ध्यान गया इनका वो देखो वो कोई ऐसे थे वो भी कोई माने हुए कोई थे वो कौन जराय धुड़ो लेकिन वो तो निकल गए जब उनिस साथ में जब बंबई आये पलुसकर जी तो अपने सिस्सियों को इन्होंने कहा राखा था जो भई खोज करू जो हकून तो चोब पार्टी में एक दिन बने कहते हैं यह लोग थे लड़के लोग तो देखा जो एक दूबला पतला सा हुआ इसे ही टूपी तो पीसे से रुक ये तो रुक गए वो क्या बात है बच्चों तो आप 1901 में गांधर महाविद्याले लाहूर गए थे क्या है क्या तुम लोग कौन हो तो पंडित विष्णु दिगंबर पलुसकर के हम लोग सागिर्द हैं सब को कहा हमें विष्णु दारायन भात खंडे हूँ मैं ही गया था और मुझे पलुसक क्या में लोग को